दोस्तों, आपने एक रुपए से लेकर दो हजार रुपए तक के नोट तो देखे ही होंगे। भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा छापे जाने वाले इन नोटों का इस्तेमाल हम आए दिन अपनी रोजमर्रा की जिंदगी की जरूरतों को पूरा करने के लिए करते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नोट के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में जानकर हैरान रह जाएंगे आप। क्या आप जानते हैं कि एक जमाने में इस देश में जीरो रुपए का नोट भी छापा था? आप भी सोच रहे होंगे कि ऐसा कोई नोट थोड़ी ना आता है, लेकिन ऐसा है। एक बारी जीरो रुपए का नोट भी छापे गए थे। ऐसे में जानते हैं कि वो नोट क्यों छापे गए थे और इन नोट को छापने के पीछे क्या कारण था। दोस्तों, ये बात तो सभी जानते हैं कि 8 नवंबर 2016 को भारत में नोटबंदी हुई थी, जो कि भ्रष्टाचार को रोकने के लिए की गई थी, जिसमें 500 और 1000 के नोट बंद कर दिए गए थे, जिसके बाद 2000 के नोट चलन में आए। लेकिन क्या कभी आपने जीरो रुपए के नोट का नाम सुना है? चौंक गए ना, लेकिन ये सच है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन नोटों को छापने की जरूरत भी भारत में ही पड़ी थी। देश में भ्रष्टाचार की जड़ें काफी मजबूत है। अधिकतर हर स्तर के लोग भ्रष्टाचार में विश्वास रखते हैं और उसी भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए इस नोट को छापा गया था। वैसे हम आपको बता दें कि जीरो रुपए के नोट पर भी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की तस्वीर छापी गई है। यह बिल्कुल दूसरे नोटों की तरह दिखाई देता है। लेकिन अब आप ये तो जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर इन नोटों को छापा किसने था। तो हम आपको बता दें कि इस नोट को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने नहीं छापा था, बल्कि इस नोट को भ्रष्टाचार के खिलाफ एक मुहिम के तहत एक एनजीओ ने छापा था। इस जीरो रुपए के नोट को छापने का आइडिया साउथ इंडिया के एक एनजीओ का था। दरअसल साल 2007 में भ्रष्टाचार के खिलाफ इस नोट को हथियार के रूप में शुरू किया गया था। तमिलनाडु के एक एनजीओ 5th pillar ने जीरो रुपए के करीब 30 लाख नोट छापे थे। इन नोटों को हिंदी, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम चार भाषाओं में छापा गया था। सिर्फ तमिलनाडु में ही 25 लाख से अधिक ये नोट बांटे गए थे। पूरे देश में करीब 30 लाख नोट बांटे गए थे। 5th pillar संस्थान के संस्थापक विजय आनंद ने इस मुहिम की शुरुआत की थी। उन्होंने अपने वॉलंटियर्स के द्वारा रेलवे स्टेशन से लेकर हर चौके चौराहे, बस स्टैंड, एयरपोर्ट और बाजारों में जीरो रुपए के नोट बंटवाए थे। इस नोट के साथ एक पर्चा भी लोगों को दिया जाता था, जिस पर लोगों को जागरूक करने और उनके अधिकार से जुड़ी जानकारी छपी होती थी। इस नोट को छापने का मकसद था रिश्वत लेने वाले लोगों को सबक सिखाना, जिससे अगर उनसे कभी कोई भी रिश्वत मांगे तो वह उन्हें यही नोट पकड़ा दे। इससे वह एनजीओ लोगों को जागरूक करना चाहते थे।
इस नोट पर भ्रष्टाचार के खिलाफ कई प्रकार के मैसेज लिखे थे। इस नोट पर लिखा था, भ्रष्टाचार खत्म करो, अगर कोई घूस मांगता है तो इस नोट को दें और मामले के बारे में हमें बताएं। ना लेने की और ना देने की कसम खाते हैं। इतना ही नहीं, इस नोट पर नीचे एनजीओ का फोन नंबर और ईमेल आईडी भी दी गई थी। एनजीओ ही जीरो रुपए के नोट को बनाती थी और रिश्वत मांगने वाले लोगों को देती थी। जीरो रुपए का नोट भ्रष्टाचार के खिलाफ एक प्रतीक था। आपको 5th pillar NGO का ये आइडिया कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।